नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि railway-NTPC और ग्रुप डी के एग्जाम की जो टेंटेटिव डेट है दोस्तों, वो 15 दिसंबर से स्टार्ट है और उसके पहले ntpc होगी, फिर दोस्तों ग्रुप डी होगी। तो जिस तरीके से दोस्तों एग्जाम डेट क्लियर हो गई है, तो उस हिसाब से अब अपनी प्रिपरेशन को भी क्लियर करना पड़ेगा दोस्तों, कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पढ़ना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी प्रैक्टिस को आगे बढ़ाना होगा, तभी दोस्तों सिलेक्शन आप लोग ले सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपके सिलेक्शन में हमारा वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि दोस्तों इसमें हम कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस पढ़ने के लिए इसमें दोस्तों हम वन लाइन क्वेश्चन सीरीज़ भी ऐड कर रखी है। दोस्तों हमने प्रीवियस ईयर जो ntpc के क्वेश्चंस थे वो भी डाल रखे हैं, प्रीवियस ईयर जो एग्जाम में जो आए थे ग्रुप डी के वो भी क्वेश्चंस है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोग वहाँ से देखेंगे और अपनी तैयारी को बेहतर करेंगे, आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल होने वाली है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल full preparation adda में। चलिए दोस्तों ज़्यादा समय खराब ना करते चलते वीडियो की ओर। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से निवेदन करता हूँ, दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो लाइक कर लें, अपने दोस्तों में शेयर कर लें। ठीक है दोस्तों, one liner thirty general studies question series start कर रहे हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि भूगोल का जनक कहा जाता है दोस्तों, यानी कि भूगोल का जनक किसने खोज करी थी उसको कहते हैं दोस्तों जनक है तो हिकेटियस है। ठीक है, अगला दोस्तों हाइड्रोजन का अवशोषण करने वाली धातु है, तो दोस्तों ये है आपकी लोहा। अगला है भारतीय सेना का तोपखाना प्रशिक्षण केंद्र स्थित है, तो दोस्तों ये है आपका पुणे में। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि सूर्य की एक परिक्रमा करने में बुध को लगने वाला समय है दोस्तों, तो ये है 88 डेज। दोस्तों जितने भी सोलर सिस्टम में जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं दोस्तों, उसमें सबसे कम है वो 88 डेज दोस्तों, ये बुध का ही और सबसे छोटा ग्रह भी यही है। अगला दोस्तों बिंबिसार शासक था दोस्तों, कहाँ का शासक था, तो ये मगध का था। अगला है बांग्लादेश की मुद्रा है दोस्तों, तो वो है टका। दोस्तों क्वेश्चंस हैं सारे वन लाइन क्वेश्चन सीरीज में ऐड किए गए हैं आपकी एग्जाम, आपकी प्रिपरेशन और आपकी दोस्तों एम को मद्देनजर रखते हुए। तो दोस्तों पूरे वीडियो में बने रहेंगे और हर एक क्वेश्चंस को पढ़ेंगे और अपनी स्टडी, अपनी जो नॉलेज है उसको बढ़ाएंगे। और दोस्तों नॉलेज अगर आप बढ़ाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी जो एग्ज़ाम भी अच्छा जाएगा और आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। अगला दोस्तों फ्रेऑन का प्रयोग किया जाता है, तो दोस्तों उसको प्रशीतन के रूप में यानी कि ठंडा करने के लिए उसका यूज़ करते हैं। अगला है दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक पहली बार दिल्ली का सुल्तान बना था दोस्तों, वो बना था 1206 ईस्वी में। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि धातु मोम की तरह नरम होती है और इसे चाकू से भी काटा जा सकता है दोस्तों, तो वो धातु है सोडियम। दोस्तों ये बड़ी मुलायम होती है और प्रीवियस क्वेश्चंस में जो एग्जाम थे उसमें ये क्वेश्चन दोस्तों मोस्टली हर एक शिफ्ट में पूछा गया था, 2 दिन 3 दिन छोड़ करके हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन आ रहे थे ये धातु जो था सोडियम वाला। ठीक है, जिन्होंने दिया होगा उनको पता ही होगा। अगला है एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है, तो दोस्तों वो होता है अनंत। ठीक है, अगला है दोस्तों हरियाणा राज्य का राजकीय पशु है, तो दोस्तों ये है काला हिरण। ठीक है, अगला है परमाणु आकार निर्धारित किया जाता है। दोस्तों किससे डिसाइड करते हैं परमाणु का आकार कितना बड़ा है, तो दोस्तों वो है परमाणु की त्रिज्या के द्वारा। ठीक है, अगला है दोस्तों बाबरनामा किसके द्वारा लिखी गई है, तो दोस्तों ये लिखी गई है बाबर के द्वारा। दोस्तों बाबरनामा जो है बाबर ने खुद लिखी है। अगला है दोस्तों बाबरनामा लिखी गई है दोस्तों किस भाषा में लिखी गई है, भाषा पूछी गई है, तो दोस्तों ये लिखी गई है तुर्की भाषा में। ठीक है, अगला है दोस्तों कैलोरी मान अधिकतम होता है, तो दोस्तों वो होता है आपका हाइड्रोजन का। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों प्रकाश बल का फिलामेंट बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। दोस्तों तो ये टंगस्टन धातु का यूज़ करते हैं। सिंपल क्वेश्चन आता है कि बल्ब में किसका यूज़ करते हैं फिलामेंट के तौर पर दोस्तों, तो टंगस्टन का है। इसी क्वेश्चन को दोस्तों घुमा के मॉडरेट करके या इसके शब्दों के साथ खेल के आपको देता रहता है एग्जामिनर। अगला है दोस्तों रिहंद नदी घाटी परियोजना स्थित है, तो दोस्तों ये है आपकी उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला है दोस्तों क्वेश्चन निकल के आता है कि टंगस्टन का सांकेतिक जो होता है, संकेत होता है दोस्तों, यानी कि उसको किस संकेत में उसको व्यक्त करते हैं कि टंगस्टन है दोस्तों, तो वो है डब्लू। ठीक है, अगला है प्लास्टर ऑफ पेरिस के जमने में होता है दोस्तों, वो क्रिया क्या कहलाती है, तो दोस्तों वो क्रिया कहलाती है निर्जलीकरण। ठीक है, अगला है दोस्तों अश्रु गैस का रासायनिक नाम है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है और ऐसे क्वेश्चन दोस्तों, ये क्वेश्चंस वीडियो में ऐसे भी हैं जो दोस्तों हमेशा एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है, तो दोस्तों इसका सो सही जो आपका आंसर होगा वो क्लोरोएसिटोफिनोन होगा। ठीक है, अगला है भारत में ऊर्जा का मुख्य स्रोत है, तो दोस्तों वो है आपका तापीय ऊर्जा। अगला है दोस्तों स्लेट और संगमरमर है, तो दोस्तों ये है आपका कायांतरित चट्टानें। अगला है दोस्तों बलुआ पत्थर परिवर्तित होता है, दोस्तों वो कैसे होता है, तो वो क्वार्टजाइट के रूप में होता है। ठीक है, अगला है सुनामी किस भाषा का शब्द है, तो दोस्तों सुनामी जो है वो जापानी भाषा का शब्द है। दोस्तों जानते हैं सुनामी क्या होता है, समुद्र की जो तूफान होती है, लहरें होती है। ठीक है, अगला है भारत के राष्ट्रीय गान के रचयिता हैं, तो दोस्तों वो हैं रविंद्रनाथ टैगोर। दोस्तों कई बार क्वेश्चन ये भी आता है कि किसने जो हमारे देश का जो राष्ट्रीय गान है और बांग्लादेश का भी राष्ट्रीय गान है, वो दोनों दोस्तों रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने ही लिखा है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को भी ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन ऐसे ही पूछ लिए जाते हैं। अगला है रेबीज के टीके की खोज किसने की थी, दोस्तों ये की थी लुई पाश्चर ने। अगला है दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो दोस्तों ये हुआ था, कहाँ पे हुआ था, तो दोस्तों ये हुआ था अमृतसर पंजाब में। और दोस्तों अगला क्वेश्चन यहीं से बनता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था किस तारीख को हुआ था दोस्तों, तो वो हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था अमृतसर पंजाब में। ठीक है, अगला है दोस्तों क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक थे दोस्तों, तो वो थे प्लांक। ठीक है, दोस्तों आज का तीसवा और अंतिम क्वेश्चन है कि सोने का सही सांकेतिक अक्षर है। दोस्तों सोने को सांकेतिक रूप में व्यक्त करते हैं तो क्या यूज़ करते हैं दोस्तों, उसके लिए ए और यू का यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद आपने पूरा वीडियो देखा। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों में शेयर करें। और ध्यान से दोस्तों नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहे और आप हमारे साथ मिलकर यूँ ही अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकें। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।